और दोस्तों कैसे हो आप सारे, मैं आप सभी को वेलकम करता हूं आप सभी के favourite YouTube channel JR tutorials में। दोस्तों मेरा नाम है गौरव मुंद्रा, मैं आप सभी को पढ़ाता हूं एसपी, ओसीएम एंड इकोनॉमिक्स। ठीक है दोस्तों, देखिए पढ़ाई की बात तो चलती रहेगी। जैसे आपको मैं बता दूं, जितने भी नए बच्चे हैं मैं उनको बताना चाहूंगा दोस्तों, हम एजुकेशन रिलेटेड वीडियोस प्रोवाइड करते हैं। ठीक है बच्चों, और फिलहाल जो है ना कॉमर्स का चल रहा है लेक्चर, लेकिन कोई बात नहीं, दिल छोटा करने की कोई बात नहीं है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे साइंस के लेक्चर्स भी मिलते हैं। ठीक है, तो जाके बैक करना है इस वीडियो को, लेकिन ऐसे नहीं, लाइक करके जाना है और सब्सक्राइब तो कर देना। आपको मैं अच्छा लग रहा हूँ ना, मैं आपको इतने डायरेक्शंस दे रहा हूँ, इतना तो कर सकते हो अपने भाई के लिए, बिल्कुल। चलिए बाकी मैं ये कह रहा था दोस्तों, हम साइंस के रिलेटेड वीडियोस भी प्रोवाइड करते हैं। आप छोटे बच्चे हो, आपके बोर्ड सारे टेंथ के, अरे यार पढ़ाई करो जाके, वीडियोस पता नहीं कहाँ मिलते, अरे अपने ही प्लेलिस्ट में जाके चेक करो ना, बहुत अच्छे से पढ़ा रहे टेंथ नाइन्थ सारे सेक्शंस को जाके भाई फुल एकदम एग्जाम में आग लगा दो। ठीक है, चलोगे, लगा दोगे आप? चलिए बाकी मेरे जो कॉमर्स वाले बच्चे ना भाई, आपकी छुट्टी नहीं है आज, क्योंकि दोस्तों देखिए फिलहाल चल रहा है lecture number four, lesson number seven, companies meeting के बारे में हम जान रहे हैं। और दोस्तों दोस्तों देखो मेरी बात सुनो यार आप लोग, हमने दोस्तों लेक्चर नंबर वन में पूरी जान लगा दी, टू में लगा दी, थ्री में लगा दी। तो आपको दोस्तों जितने भी नए बच्चे जिसने लेसन नंबर सेवन का लेक्चर नंबर स्टार्ट से नहीं देखा है ना, आपको ऐसे बीच में आके बीच में नहीं जुड़ जाना है आपको हमारी जर्नी में, आपको दोस्तों स्टार्ट से आना है। आओगे, भरोसा रखो आप पे, लेक्चर नंबर फोर पे मिलोगे वापस, वेट कर रहा हूँ आपका। ठीक है चलो, बाकी कैसे हो बाकी मेरे प्यारे बच्चे हो, मजा आ रहा है कि नहीं? बच्चा कह रहा सर एजेंडा वाला लेक्चर बहुत मजा आया, अरे क्या बात है, क्या अच्छा आपका कमेंट्स देखा मैंने, बहुत अच्छा लगा मुझे। ठीक है दोस्तों, लेकिन अभी भी नहीं, हमें रुकना नहीं, हमें शेयर करना है। ठीक है, सारे बच्चे अच्छे से मिलके पढ़ो और मतलब शेयर करो यार, बस यही बोलना चाह रहा हूँ। बाकी मेरा इंस्टाग्राम आईडी है दोस्तों, आपने क्या प्यार बरसा रहे हो यार, आप लोग बहुत अच्छा प्यार बरसा रहे हो, लेकिन इतना ही प्यार बरसाओगे क्या? बस हो गया खत्म, इतने निकल गई हवा, अरे करो यार थोड़ा, चलो चलो चलो। बाकी दोस्तों आज देखो हम क्या सीखने वाले हैं। फिलहाल आप ये समझो, हमने दोस्तों एक मीटिंग को किस तरह से स्टार्ट किया जाता है ये हमने इतनी देर तक सीखा, मतलब proper convening of a meeting. लेकिन दोस्तों आज क्या सीखने वाले हैं, आज हम बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट जो है सीखने वाले हैं। आज हम सीखने वाले हैं कि proper constitution of a meeting क्या होता है। कॉन्स्टिट्यूशन एक ऐसा वर्ड, इसका मतलब कि दोस्तों अगर आपको मीटिंग स्टार्ट करनी है, आपको अगर मीटिंग क्या क्या बोल रहा हूं मैं, अगर आपको दोस्तों मीटिंग क्या, अरे मैं क्या एक्टिंग कर रहा हूँ क्या, मैं, मैं क्या बोल रहा हूँ, अगर आपको मीटिंग जो है दोस्तों सही में ऑर्गेनाइज करनी है तो आपको किस किस चीजों का मेक श्योर करना है। मेक श्योर यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन में आप ये कह सकते हो कि आपको मेक श्योर करना है कि अगर आपकी मीटिंग में ये सारे लोग या इतने लोग प्रेजेंट है ना, तभी इस मीटिंग को वैलिड कहा जाएगा। अच्छा सर आपने तो बड़ी बात कर दी, हाँ बिल्कुल, मेरे वर्ड्स पे ध्यान दो, आज का लेक्चर जो है बहुत इंपॉर्टेंट होगा। कोरम ये जो वर्ड है आपका कॉमर्स के फील्ड में कभी साथ नहीं छोड़ेगा जब जब आप कंपनी एक्ट की बात करोगे। ठीक है, अगर आप सीए करना चाहते हो, सीए में सीएस, एमबीए, एलएलबी जो करना है करो, कोरम जो है ना ये एक ऐसी चीज है जो आपके साथ आप जुड़ चुके हो और कभी आपका साथ नहीं छोड़ेगी। ये काफी लोग होते हैं ना वो परपेचुअल सक्सेशन वाले, वो क्या क्या कहती है, तू मेरा साथ दे बस, हम सात जन्मों तक साथ रहेंगे। नहीं नहीं नहीं, ये कोरम जो है ना ये है असली सात जन्म वाला, ठीक है। चलो यहाँ पे ध्यान दो। बाकी अब कोरम क्या होता है ये आज समझने वाले दोस्तों, और ये कोरम जो है बहुत ज्यादा नेसेसरी है एक मीटिंग की कॉन्स्टिट्यूशन के लिए। मतलब एक मीटिंग अगर आपको ऑर्गेनाइज करनी है तो आपको सबसे पहली ड्यूटी मेक श्योर करना है कि जब आपने दोस्तों देखो आपने नोटिस भेज दिया, आपने एजेंडा भेज दिया, सब मीटिंग में आ गए, चलो बातचीत करते। नहीं नहीं नहीं, आपको मीटिंग स्टार्ट करने से पहले कुछ चीजों का मेक श्योर करना है, जिसमें से पहली चीज जो है वो है दोस्तों कोरम। साथ दोगे, मजा आ रहा है, बिल्डअप बन गया लेक्चर का अपने, आपको पता है ना अपना तरीका, पहले अपन इंट्रोडक्शन देते हैं, क्या टॉपिक है उसका, ऐसा थोड़ा सा क्यूरियोसिटी जगाते हैं अपने दोस्तों में ना कि आज हम ये चीज पढ़ने वाले हैं, ठीक है। बाकी चलो यार, चलो यहाँ पे, यहाँ पे देखिए कोरम जो है दोस्तों सेक्शन 103 ऑफ किसका, किसका भाई, कंपनीज एक्ट चल रहा है तो उसका ही होगा। कोरम जो है सेक्शन 103 ऑफ द कंपनीज एक्ट 2013 में लिखा गया है, ठीक है। चलिए सर, लेकिन ये है क्या, पहले आप ये बताइए मेरे को एक बार। यहाँ लिखा है जो सुनना चाहोगे क्या लिखा है, देखो मोस्ट एसेंशियल कंडीशन, इसके बिना मीटिंग स्टार्ट नहीं होगी, ठीक है सर। आगे means minimum number of members required at meeting. Sir क्या फालतू बात कर रहे हो, कुछ समझ नहीं आ रहा है, मतलब आपको मीटिंग में इतने लोग चाहिए, ये, ये क्या चल रहा है सर, ये क्या चल रहा है, समझ में नहीं आ रहा है। अच्छा ठीक है, इसको और आसान से समझो, ध्यान दोगे यहाँ पे। चलिए जैसे समझो आपको सुबह सात बजे उठना पड़ा, अरे सर नींद यहाँ पे हो नहीं रहा, आप सुबह सात बजे उठा रहे हो, अरे समझो ना यार, ठीक है। आपकी कॉलेज कितने बजे? हाँ हाँ, बच्चा कह रहा है सर रुला दोगे अभी आप, बस कितने बजे बोलो ना यार तुम, नौ बजे। अच्छा नौ बजे कॉलेज, कॉलेज आपका कब से कब तक होता है? ट्वेल्व, ट्वेल्व ओ क्लॉक तक, ठीक है। चलिए बहुत अच्छी बात है यार, मस्त मस्त, एक नंबर। अच्छा एक याद, एक काम करो, चलो कॉलेज में रखो तुम्हें, अच्छा चलो यार ठीक है, मैं और ठीक है मैं तुम्हें और नहीं रुलाऊंगा। अब समझो नाइन टू ट्वेल्व बच्चा आपने एकदम ऐसे रो रो के कॉलेज तो कंप्लीट करा, कुछ बच्चे कह रहे सर मजा आता है दोस्तों के साथ बैठ के, क्या बात है। लेकिन एक बजे ना पता है आपका एक एक्स्ट्रा क्लास हो जाए तो बच्चा कह रहा सर मैं, मैं नहीं बैठ रहा सर, क्या बात कर रहे हो, मतलब वही दोस्तों बारह से एक क्या क्या मैथ्स का टीचर, ठीक है चलो मैथ्स का टीचर आया, अरे सुनो पोर्शन बचा है अभी, अपने को बहुत आगे जाने का है, है ना, तुम्हें बारह से एक बैठना है एज अ एक्स्ट्रा क्लास। बच्चा कह रहा है सर मैं, मैं जा रहा हूँ सर, सर को क्या पता चला घर पे निकल जाऊंगा। बस यही मैथ्स का टीचर तुम्हें दोस्तों बारह बजे तक, तुम्हें दोस्तों कितने बजे तक रुकना था कॉलेज में? सर एक बजे तक, है ना, एक बजे तक रुकना था। लेकिन दोस्तों जब बारह बजे गेट खुला था, बच्चे बैग पहने, अरे भागो भाई भागो भागो, सर को क्या पता चलेगा, आधे के आधे बच्चे सब निकल गए। लेकिन वो क्लास में कुछ ऐसे होते हैं ना मॉनिटर वाले बच्चे, कितने पूरे क्लास में दोस्तों, पूरी क्लास में कितने बच्चे पता है, सिर्फ तीन बच्चे बैठे थे और क्लास का स्ट्रेंथ था दोस्तों सौ बच्चों का।
सौ बच्चे मतलब दोस्तों 97 बच्चे बैग उठाया और भाग गए। क्यों? क्योंकि उन्हें एक्स्ट्रा क्लास नहीं बैठती थी, और एक्स्ट्रा क्लास इसलिए नहीं बैठनी थी क्योंकि उनका जो फेवरेट सब्जेक्ट है ना मैथ्स का टीचर, वो आ गए थे, है ना। अरे देखो एग्जाम्पल है यार, मैथ्स मैथ्स से घबराना नहीं है दोस्तों, उसको आपको डराना है, लेकिन फिलहाल ये एग्जाम्पल मैं दे रहा हूँ, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। जैसे ही दोस्तों आपको एक घंटा आपको एक्स्ट्रा बैठने बोल दिया, आपकी हालत खराब हो गई, नहीं नहीं सर मैं नहीं बैठ रहा, मेरे को घर पे आके बाकी होमवर्क करना है सर। लेकिन देखो यहाँ पे स्ट्रेंथ कितनी थी, सौ, क्लास में कितने लोग बैठे, तीन, ठीक है। अब मैं मैथ्स टीचर हूँ, मैथ्स टीचर आ रहा हूँ मैं, क्या चल रहा है गाइस, चलो तैयार सब। अच्छा बाकी बच्चे कहाँ गए, अच्छा ब्रेक है उनको लगा, नहीं नहीं उनको बुला लो, ठीक है। मैथ्स की टेक्स्ट बुक निकालो, स्टार्ट करते हैं। और सुनो तुम मॉनिटर हो ना क्लास के, जाओ सारे बच्चों को लेके आओ क्लास में, बोलो मैथ्स का लेक्चर स्टार्ट हो गया। मैथ्स में जैसे एम लिख रहा था, वो बच्ची आती है और बोलती है सर हाँ क्या हुआ, वो बच्चे तो भाग गए। बोला कहाँ भाग गए, घर पे भाग गए। अरे यार अब तुम तीन बच्चों को मैं देखा ऐसे पहले, अरे तो रो रहे हैं, अरे छोड़ो यार, सुनो जो तीन बच्चे यहाँ पे बैठे हैं ना, आज की मीटिंग जो है मुझे कैंसिल करनी पड़ेगी क्योंकि यहाँ पे इतने बच्चे नहीं है। अब तीन बच्चों को सिखा के मैं क्या करूंगा, बाकी सबको भी तो पास कराना है। बस दोस्तों इसी एग्जाम्पल के साथ आज हम समझने वाले हैं कि कोरम क्या होता है। और आई होप दोस्तों आपको ये जो एग्जाम्पल है ना, ये तो बहुत दिल में उतरा है, है ना। बाकी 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 अब ये जो कोरम है, अगर मीटिंग आपकी स्टार्ट हो गई है और मीटिंग में अगर कोई भी ना बैठा हो तो उस मीटिंग को क्या वैलिड माना जाएगा या नहीं, तो बस इसी चीज पे ये जो कोरम वाला कंसेप्ट है ना, ये लेके आता है। अब आ रहा है समझ में? चलो क्या लिखा है, मोस्ट एसेंशियल कंडीशन। हाँ सर, अगर मीटिंग में लोग ही नहीं बैठे होंगे तो मीटिंग कैसे होगी सर? देखा बच्चा आंसर दे रहा उड़ उड़ के, क्योंकि आपको एग्जांपल समझा नहीं समझ में आया एग्जांपल, कुछ कुछ बातें फालतू सी बातें, अब यहाँ पे ध्यान दो, और नहीं भी समझ आ रहा फिर भी एक बार पीछे थोड़ा सा प्रीवियस करना, ठीक है। बैक का ऑप्शन होता है आपको पता है, है ना, तो पीछे करके देखो क्या बोला है, समझो। बाकी मेरे साथ यहाँ पे आके वापस कंटिन्यू करना, मैं तो यहीं खड़ा हूं ना यार दोस्त। चलिए मीन्स यहाँ पे अब इसको डिकोड करेंगे, means minimum number of members required at meeting, मतलब कि अगर एक मीटिंग में बोला गया है इस मीटिंग को हम तभी वैलिड मानेंगे जब यहाँ पे पांच लोग बैठे होंगे, और अगर पांच लोग नहीं बैठे तब उस मीटिंग को ऐसा मान लिया जाएगा कि वो एक मीटिंग जो है इनवैलिड मीटिंग है। ये मीटिंग जो है ऐसा मान लिया जाएगा कि इसमें जो ऐसा सही में हुआ था ना, ऐसा मान लिया जाएगा कि हुआ ही नहीं, ये लोग पागल बना रहे हैं हमें, है ना। तो ये क्या है, कोरम एक एसेंशियल कंडीशन है, minimum number of members that are required to be present at the meeting. भले ही वो पार्टिसिपेट करे, वो आके ऐसा स्टेचू जैसा बैठ जाए, जैसे तुम एक्स्ट्रा क्लास में मैथ्स लेक्चर में बैठते थे ना जब बचपन में, ऐसा टेंथ नाइन्थ से पहले। बाकी कुछ बच्चे जिनको मैथ्स से बहुत ज्यादा प्यार है, सल्यूट है आपको, प्यार बरकरार होना चाहिए दोस्तों, मैथ्स में बहुत पैसे। चलिए मैं क्या बोल रहा हूँ, क्या बोल रहा हूँ मैं, आप जब ऐसे मैथ्स को सुनते हो, देखते हो, है ना, ऐसे स्टैचू हो जाते हो कुछ बच्चे मेरे जैसे। मैं तो यार एकदम, मैं मेरी और मैथ्स का कहानी जो है ना आपको बाद में बताऊंगा। बाकी मैं ऐसे देखता था मैथ्स टीचर को, मतलब समझ लो तुम मेरा हाल, ठीक है। चलिए बाकी क्या चल रहा है यहाँ पे, अब ये क्यू मतलब कोरम, ठीक है, quorum has to be present, आपको फिजिकली प्रेजेंट या एटलीस्ट अगर मीटिंग जो है दोस्तों ऑनलाइन मोड में हो रही है जूम कॉल पे चलेगा तभी भी, लेकिन दोस्तों आपको प्रेजेंट होना है, ठीक है। चलिए भले ही आप उसमें कुछ बोलो सुनो, हमें कुछ मतलब नहीं, लेकिन आप हमारे आंखों के सामने होना चाहिए from start to end of meeting. देखिए इंपॉर्टेंट है, जैसे आपका मैथ्स का लेक्चर चल रहा है, अब मैम को बोले मैम सुनो ना मैं थोड़ा सा बाहर गया था, प्लीज आ सकता हूँ मैं, प्लीज प्लीज मैम प्लीज, मेरा मैथ्स का वो कंसेप्ट छूट जाएगा। लेकिन मैथ्स टीचर तो आपको पता ही है, है ना, बहुत स्ट्रिक्ट होती है। मैंने तो कभी कोई ऐसा मैथ्स टीचर देखा ही नहीं कि वो एकदम दिल का ऐसा शांत हो, अरे बच्चा आ जा यार। वो जो मैथ्स टीचर है ना आपको वहां से भगाएगी और ये एक लाइन और बोलेगी कल पेरेंट्स को भी लेके आना, या फिर शायद ये भी बोल दे कि आपका जो इंटरनल का मार्क्स है ना ये तो कम होने ही वाला है, है ना। बाकी मैं क्या बोल रहा हूँ, देखो यहाँ पे quorum has to be present from start to end of meeting. जैसे कि दोस्तों मैथ्स टीचर ना आपके बीच लेक्चर में आने नहीं देती, वैसे ही कंपनी के मीटिंग में जब कंपनी सेक्रेटरी मीटिंग स्टार्ट करने का ऐलान कर देगा ना, वो मेक श्योर करेगा कोई भी मीटिंग छोड़ के नहीं जा रहा। हाँ, अगर आपको छोड़ना है मीटिंग, बहुत इंपॉर्टेंट इमरजेंसी आ गई है, है ना, कोई भी प्रॉब्लम हो, आप आओ कंपनी सेक्रेटरी को बताओ, सर सुनो ना मैं ऐसा ऐसा है जा रहा हूँ, वो आपको 99% ऑफ द केस में मना नहीं करेंगे। ऑब्वियसली आपका आपका डिसीजन है ना, आपको जो करना है करो, लेकिन एक अच्छा वैलिड रीजन देके जाना, मतलब बता के जाना, जाना है तो भी, है ना। चलिए सेक्रेटरी मस्ट एंश्योर, उसको मेक श्योर करना है सब। देखो यार मीटिंग में तो सब है ना, अरे तुम सो लेटो कुछ भी करो, मीटिंग में तो सब है ना, बस। और meeting in absence of quorum, quorum बोल रहा हूं मैं, कोरम इस क्या है भाई, इनवैलिड। इसका मतलब ये दोस्तों एक मीटिंग थी, इसको एग्जांपल से समझो, साथ दोगे मेरा। जैसे देखिए अपने राहुल सर है, मेरे को नोटिस वगैरह आ गया कि कल मीटिंग है, है ना। अपन तो यार देखो अपना ही एक ही यहाँ पे ऑफिस है, है ना, हम थोड़ी नोटिस वगैरह भेजेंगे, हम तो व्हाट्सअप के थ्रू बात कर लेते हैं, वो अलग बात है, लेकिन कंपनी पे आपको एक फॉर्मेलिटी पूरी तरह से मेंटेन करनी होती है और कंपलसरी करनी होती है। अब देखो यार दोस्तों यहाँ पे ये अपने राहुल सर है, इनने मुझे कॉल करा, बोले कि सर आ जाओ, बोला ठीक है आ जाएंगे, क्या बात हो गई, बिल्कुल आएंगे। हम सब ने बोल दिया है ना, अपने फिजिक्स के हीरो, फिर अपने मैथ्स के हीरो, फिर अपने केमिस्ट्री, जितने भी हीरो है ना यार, बायोलॉजी है ना, सब सबने बोल दिया हाँ सर पक्का आएंगे, आपने मीटिंग में बुला और हम आए नहीं, ऐसा होएगा क्या सर, कैसी बात कर रहे हो सर, आप क्या बात कर रहे हो। और आपको पता है क्या हुआ फिर, कल मीटिंग का समय और सब अपने घर पे सो रहे थे सारे टीचर्स, राहुल सर अपना ऐसा चेयर पे बैठे, हाँ भाई मीटिंग आने वाले सारे टीचर्स, अभी ट्रैफिक है ना, ट्रैफिक है ट्रैफिक है, उनने एक घंटा वेट किया, कोई बात नहीं कोई बात नहीं, दो घंटा वेट किया, अरे कोई बात नहीं, तीन घंटा वेट किया, और चौथे घंटे तक तो वो खुद बैठे बैठे ही सो गए कि पागल बना के चले गए, कोई नहीं आ रहा है ना। अब राहुल सर ये तो नहीं बोल सकते ना, चलो कोई नहीं आया, जो मीटिंग में डिस्कस करना था मैं अकेला बैठा हूँ, डिस्कस करके खत्म कर देता हूँ। नहीं, मीटिंग कब मानी हुई जाएगी, जब सारे लोग को आना, मतलब उनकी प्रेजेंट ही बहुत इंपॉर्टेंट थी, भले ही उन्होंने डिस्कशन करी ना करी ये तो सेकेंडरी बात है, अगर आप प्रेजेंट हुए, आपके सामने ये मीटिंग होनी चाहिए, है ना।
इस चीज को कहते हैं दोस्तों कोरम। समझ में आया? देखो मजा आ रहा है कि नहीं? बच्चा कह रहा है सर बहुत ज्यादा मजा आ रहा है, और ये जो लेसन है ना सर, इस लेसन से तो प्यार हो गया है। मैंने ऐसा सुना है, इनफैक्ट मेरे दोस्तों की तो ये लेसन में हमारे कॉलेजेस में सबकी हालत खराब है, क्योंकि सबको ये जो लेसन है ना सबसे टफेस्ट लगता है। और दोस्तों 200% बच्चा जो है ना सबको यही लेसन दिक्कत देता है। लेकिन आपको भी पता है हम लेक्चर नंबर 1 से आज लेक्चर नंबर 4 चल रहा है और हमने इस कंटेंट में इतनी मेहनत करी है। लाइक मैं भी थोड़ा सा पहले से रिसर्च करके आता हूँ, सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिकली, सिर्फ और सिर्फ ये लेक्चर के लिए मोस्ट मतलब एकदम पूरी जान लगाता हूँ कि आपको ये जो टॉपिक्स है ना ये समझ में आए, क्योंकि ये फ्यूचर में आने वाले हैं। ठीक है, आगे देखते हैं। चलो फर्स्ट पॉइंट हुआ। अब दोस्तों ये कोरम में कितनी लिमिट है, आपने ऐसा सोचा होगा सर हमें कैसे पता चलेगा कि 5 लोग की लिमिट लगाई है या 10 लोग की, ऐसा कुछ लिखा होगा ना सर कहीं तो। बिल्कुल दोस्तों लॉ में ही, इनफैक्ट कंपनीज एक्ट में ही लिखा गया है कि देखते हैं, अगर देखिए अगर आपकी जो कंपनी है दोस्तों जनरल मीटिंग कर रही है और जनरल मीटिंग में दोस्तों शेयर होल्डर्स आते हैं, क्रेडिटर्स आते हैं, डायरेक्टर्स आते हैं, सारे लोग आते हैं। जनरल मीटिंग मतलब सबकी, जनरल जिसको आना है हो, जिसको आना है मतलब अगर आपका इंटरेस्ट है कंपनी में, है ना, ऐसा कोई भी राह चलता इंसान, अरे आज किसकी मीटिंग करो, रिलायंस वाली मीटिंग कर रहे, चलो अटेंड करता हूँ, नहीं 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 ऐसे नहीं। अगर तुमने वहां पे कुछ इन्वेस्टमेंट करी है, अगर तुम्हारा वहां पे कुछ योगदान है, तभी तुम वहां पे जाके अटेंड कर सकते हो, है ना। चलिए, a quorum for a general meeting समझ में आया। अब फिलहाल हम बात करने वाले पब्लिक कंपनी के बारे में, तो depends upon number of share holders. Share holders का लेसन याद है कि नहीं भाई? शेयर होल्डर्स मतलब कि जो कंपनी के ओनर होते हैं वो अपने शेयर्स, उनने पैसा लगाया कंपनी में, वो भले ही कंपनी में पार्टिसिपेट नहीं करते लेकिन वो ओनर है कंपनी के, वो घर पे आराम करते हैं, लेकिन उनकी जब वो यहाँ पे प्रेजेंट नहीं है, उनके बिहाफ पे कोई काम करे अच्छे से, तो वो लोग बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को अपॉइंट करते हैं। याद आ रहा है कि नहीं पूरा कंसेप्ट? चलो बाकी depends upon number of share holders. यहाँ पे देखिए अगर नंबर ऑफ शेयर होल्डर्स, यहाँ पे दोस्तों मैं बता, बहुत इंपॉर्टेंट है पूरा ध्यान यहाँ पे, ये नंबर ऑफ शेयर होल्डर्स है, ये कोरम की लिमिट है, इसको थोड़ा सा फिलहाल साइड में रखो, ध्यान दोगे मेरे भाइयों। चलो देखो नंबर ऑफ शेयर होल्डर्स, अगर एक पब्लिक कंपनी है जिसमें दोस्तों नॉट मोर देन 1000, एक ऐसी पब्लिक कंपनी है दोस्तों जहां पे हजार से ज्यादा लोग नहीं है, कितने पता है? 999। कितने पता है? सिर्फ कितना रुको कितना रुको कितना, 100। चलो एक पब्लिक कंपनी है जिसमें सिर्फ 100 लोग हैं, ठीक है, कितना, एक पब्लिक कंपनी है जिसमें सर सिर्फ और सिर्फ हजार लोग हैं, हजार नहीं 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 नहीं, कितने, यहां देखो नॉट मोर देन हजार, हजार से ज्यादा नहीं, उससे जितने भी होंगे ना इसमें अगर हम कोरम की बात करें, लेकिन लाइक देखिए अगर कोई कंपनी है जहां पे उनको मीटिंग करना है और उस मीटिंग में भी दोस्तों उनको जनरल मीटिंग करना है और उनके कंपनी में दोस्तों जब आप शेयर होल्डर्स की बात करो तो हजार से कम शेयर होल्डर्स है, लाइक 999 999 से कम शेयर होल्डर्स है, उनकी कोरम का जो लिमिट है पता है कितना है, 5 मेंबर्स। अगर उनकी मीटिंग में दोस्तों 5 लोग प्रेजेंट होंगे ना, सिर्फ 5 लोग, मतलब डायरेक्टर्स, सीईओ, सीएस, ये सबको साइड में रख के जो ऐसे बेंचेस लगाते हैं ना बैठने को स्टूडेंट्स के लिए, है ना, वैसे ही बेंचेस लगाते हैं शेयर होल्डर्स के लिए, वहां पे 5 शेयर होल्डर्स का होना बहुत ज्यादा जरूरी है और अगर नहीं रहे तो मीटिंग को इनवैलिड मान लिया जाएगा।
है ना इंपॉर्टेंट है कि नहीं बताओ। अब दोस्तों आपकी मन में बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं, मुझे पता है क्या आने वाले हैं, मैं डिस्कस कर लूंगा, लेकिन फिलहाल यहाँ पे ध्यान दो। अगर आपके कंपनी में दोस्तों जो शेयर होल्डर्स की लिमिट जो नंबर है एक हजार से पांच हजार तक शेयर होल्डर्स है दोस्तों आपके कंपनी में, अरे क्या बात है यार, क्या बात है। कोरम कितना है पता है? पंद्रह मेंबर, सामने सिर्फ पंद्रह लोग बैठने चाहिए मिनिमम, बता रहा हूं मैं। अगर आपके कंपनी में पांच हजार लोग हैं, पांच के पांच हजार आपके सामने बैठे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। क्या बोला मैंने? कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन ये तो मिनिमम है, पंद्रह तो होना ही चाहिए। समझ में आ रहा है अब? अब समझ में आ रहा है? चलिए, एक्सिट्स पांच हजार, क्या बात है यार, आपकी क्या पब्लिक कंपनी है, आपकी कंपनी में पांच हजार से ज्यादा शेयर होल्डर्स है। कितने? पांच हजार से ज्यादा। कितना कोरम? तीस मिनिमम है ये, मिनिमम, मैक्सिमम नहीं, मिनिमम। आपके मीटिंग में दोस्तों तीस लोग तो प्रेजेंट होना ही चाहिए, और अगर नहीं रहे तो उस मीटिंग को दोस्तों मान लिया जाएगा कि वो एक इनवैलिड मीटिंग है, मान लिया जाएगा कि वो एक नकली मीटिंग है, पागल बना रहे हैं ये लोग लोगों को, क्योंकि आपके मीटिंग में इतने लोग तो प्रेजेंट होने ही चाहिए थे। ठीक है, समझ में आया कोरम। और यही अगर दोस्तों आपकी प्राइवेट कंपनी है तो सिर्फ दो मेंबर्स भी अगर आपके सामने जो बेंच में बैठे होंगे ना, चलेगा, मान लिया जाएगा आपने मीटिंग एकदम अच्छे तरह से की है। अब आप सोचोगे, है ना, ख्याल आया ना दिमाग में, आया कि नहीं, कि सर हमारी कंपनी में सर हजार से पांच हजार लोग हैं, पांच हजार सर किसे कहते हैं पांच हजार लोग? या सर बारह सौ लोग समझ लो, मैं तो सर कभी इतना लोग को देखा नहीं हूं, लेकिन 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 ये जो कोरम है सिर्फ पंद्रह, सर जस्टिफिकेशन मेरे को ऐसा लगता नहीं कि ये जस्टिफाई कर रहा है। मतलब सर आप सोचो पांच हजार लोग हैं आपकी कंपनी में, लेकिन मीटिंग में सिर्फ आ रहे हैं पंद्रह लोग, सर ये क्या बात हुई? क्योंकि आपको मैं बताऊं दोस्तों, असली में ना यार जब कंपनी में आप इन्वेस्ट करते हो तो बाकी ना दोस्तों आपको पता है 95% लोग जो इन्वेस्ट करते हैं उनको पता ऐसा लगता है अरे छोड़ो ना, कंपनी में जो हो रहा है होने दो, हमें तो सिर्फ पैसे लगाने हैं और बदले में जो रिटर्न हमें मिलेगा हमें तो सिर्फ उतने से मतलब है। तो दोस्तों 99% जो कंपनी के लोग होते हैं, लाइक 90 से 95% लोग, तो लोगों का सिर्फ यही इंटेंशन होता है, हमें कंपनी में पैसा लगाया है, हमें कंपनी से पैसा चाहिए, बाकी तुम्हें जो करना है करो, हम मीटिंग वीटिंग कुछ नहीं जानते, हम आने भी नहीं वाले, है ना, हमें कुछ मतलब नहीं। बस काफी बार ऐसा होता है दोस्तों, ये जो पांच हजार लोग हैं ना, इसमें से दोस्तों आपको पता है करीबन चार हजार पांच सौ लोग जो है ये इन्हें कोई मतलब नहीं है, हमें सिर्फ पैसे से मतलब, हम पैसे लगाएंगे, हमें बदले में पैसा मिलता रहेगा, तब तक हम बहुत खुश हैं, ये वो लोग हैं। और बाकी जो बचे पाँच सौ, पाँच सौ में से भी दोस्तों तीन सौ लोग ऐसे हैं जिनके पास टाइम नहीं है, बाकी दो सौ लोग ऐसे हैं सोचेंगे अच्छा कंपनी में पैसा तो लगा है, सोचा थोड़ा सा टाइम दे देता हूँ। बाकी दोस्तों इन दो सौ में भी आपको कुछ ऐसे दिखेंगे, ये प्रैक्टिकल एग्जांपल दे रहा हूँ मैं, रियल वर्ल्ड ऐसे ही चलती है, इसका एक एग्जांपल देने वाला हूँ मैं।
बाकी देखिए 200 लोग जो है ना, इसमें से दोस्तों आपको पता है करीबन 100 लोग सोचते होंगे यार थोड़ा सा टाइम निकाल के मीटिंग अटेंड कर लूंगा यार, अपना पैसा लगाया है करना चाहिए। बाकी जो बाकी 100 लोग हैं ना वो तो सोचते हैं यार करना पड़ेगा अटेंड तो। लेकिन दोस्तों आप ये सोचो 5000 से सीधा 200 आ गया। और कुछ कुछ ऐसे कंपनीज होते हैं जहाँ पे सिर्फ और सिर्फ लोग पैसे मतलब पैसे इन्वेस्ट करते हैं, बाकी कंपनी में क्या चल रहा है उन्हें कुछ मतलब नहीं, जब तक उन्हें फायदा है बस सब बढ़िया है, जैसे नुकसान होगा तब वो कुछ सोचेंगे कुछ करने का, है ना। तो इस वजह से क्या होता है दोस्तों, जब मीटिंग होती है तो बहुत कम लोग प्रेजेंट होते हैं, है ना। तो इसके लिए जो कोरम है, इसका जो नंबर है बहुत कम है। तो इसको इसके जब आप अपोजिट में देखोगे यार 5000 लोग हैं उस कंपनी में, लेकिन मीटिंग में पता है कितना बैठते हैं, सिर्फ 15 लोग। कैसा लोग है यार, कैसा कंपनी होगा। नहीं नहीं नहीं, ये रीजन से बैठते हैं, उनको इंटरेस्ट कुछ मतलब नहीं, उनको अपने पैसे से मतलब है ना, है ना। अब जिसने बहुत सारे पैसे लगाए हैं वो तो मीटिंग में आके बैठेगा, है ना। बस वही वाला कंसेप्ट यहाँ पे चलता है। ये था दोस्तों quorum for a general meeting वाले केस में। और अगर आपने किया है दोस्तों बोर्ड मीटिंग, ठीक है, बोर्ड मीटिंग आपने किया है दोस्तों, क्या करा है बोर्ड मीटिंग। और बोर्ड मीटिंग आई होप आपको पता है, बोर्ड मीटिंग ऐसी मीटिंग जहां पे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स बैठते हैं। अगर दोस्तों बोर्ड मीटिंग का एक कंडीशन है कि दोस्तों देखिए one third of total number of directors, one third of total number of directors, और ये क्या है कंडीशन है, और दो, कंफ्यूज हो जाएंगे आप यहाँ पे, पूरा फोकस मुझे चाहिए आप सभी का, प्लीज इंपॉर्टेंट है। चलिए बोर्ड ऑफ बोर्ड मीटिंग में देखिए दोस्तों, बोर्ड मीटिंग करनी है आपको, यानी कि सिर्फ और सिर्फ बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स आएंगे। और इसमें दोस्तों देखिए one third of total number of directors कितना, अगर आपके पास एग्जांपल तैयार किया है मैंने, जेआर कंपनी बोर्ड मीटिंग, अपने कंपनी की बोर्ड मीटिंग होने वाली है। अपने कंपनी में दोस्तों 9 डायरेक्टर्स हैं, 9 डायरेक्टर्स भाई सब जान लगा के मेहनत कर रहे हैं, ठीक है। कितने डायरेक्टर्स हैं, 9, क्या बात है भाई। दोस्तों इस 9 में से भी ना जब बोर्ड मीटिंग हुई थी, जब बोर्ड मीटिंग हुई थी पता है कितने लोग आए थे, सिर्फ सिर्फ और सिर्फ दोस्तों 3 डायरेक्टर आए। अब क्या करें यार, बताओ मुझे, क्या ये जो मीटिंग है ये एक वैलिड मीटिंग है या इसका जो कोरम था वो सफिशिएंट नहीं है? बच्चा कह रहा है सर आपने दुविधा में डाल दिया, थोड़ा सा टेंशन आ रहा है मेरे को अभी। ये देखो यहाँ पे आपको ये कंडीशन लगानी है, one third of total number of directors, 9 directors है, इसका 1/3 कितना होता है? तो दोस्तों इसका अगर आप करोगे ऐसा, देखो 9 into one divide by three, one third ना, पता है कितना होता है, 3, इतना तो आता है, है ना, मेरा भी इतना ही मैच है, टेंशन ना लो, है ना। कितना है, है इससे भी अच्छा है यार, देखो 3 है ना, ठीक है। चलो क्या है पहला condition, one third of total number of directors, total number का अगर हम 1/3 निकाले तो 3, हाँ सर 3, या फिर 2 डायरेक्टर 3 और 2, 3 और 2 कंडीशन ना। देखिए 9 डायरेक्टर्स में से 3 डायरेक्टर आए और उसका अगर हम 1/3 लेंगे, ये इसकी पहली कंडीशन थी, 1/3 सर 3 होता है, और 2 या तो तीन, क्योंकि तीन कैसे आया, वन थर्ड करके, और टू, ये तो कंडीशन है, वन थर्ड और two director whichever is higher, ये है दोस्तों कोरम। और हमारी जब बोर्ड मीटिंग हुई, नौ डायरेक्टर्स थे हमारे पास, उसका वन थर्ड यानी कि सर तीन होता है, और थ्री और टू विच एवर इज हायर, क्या बनेगा यहाँ पे, तीन डायरेक्टर्स आपकी कंपनी के मीटिंग में, बोर्ड मीटिंग में जो हुई थी आने चाहिए थे, और उसका कोरम अगर तीन डायरेक्टर होंगे ना तभी ही सक्सेसफुल माना जाएगा। तो क्या तीन थे सर? बिल्कुल थे। तो क्या ये मीटिंग, बोर्ड मीटिंग, क्या ये सक्सेसफुल है कि नहीं है, मुझे आप बताओगे। बच्चा कह रहा है सर, बच्चा एकदम कूद कूद के कह रहा है सर ये जो मीटिंग है ये पूरी तरह से वैलिड है। मजा आया? बताओ बताओ मजा आया कि नहीं? चलिए नेक्स्ट पे ये देखिए, ये है। अब इसका आंसर मुझे आपको देना है दोस्तों कमेंट सेक्शन में, है ना। बाकी देखो मैं तो अभी करवाने वाला हूँ क्योंकि मैं आपके कमेंट्स को हर एक किसी को रिप्लाई नहीं दे पाऊंगा, है ना फ्रेंड्स। लेकिन आपको मेक श्योर करना है ये क्वेश्चन आपको खुद से ट्राई करना है, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। पॉज करो, ट्राई करो खुद से। मैं स्माइल देता हूँ थोड़ा सा, ऐसा पोज दूं क्या, शाहरुख खान वाला पोज देता हूँ, आ रहा हूँ कि नहीं मैं? हाँ, लेकिन पॉज करो यार, चलो ट्राई करो। किया आपने ट्राई? मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपने ट्राई किया, तभी मजा आएगा देखो खेलने का, नहीं तो खेलने का मजा नहीं आएगा। बाकी देखिए बोर्ड मीटिंग हुई थी, दस डायरेक्टर थे, ठीक है। अब मैं अपना कर रहा हूं, आप अपना करो, ठीक है। चलो मैं नहीं देखूंगा आपका, नहीं देखूंगा मैं, मैं अपना कर रहा हूं। देखो बच्चों को तो दिख नहीं रहा है ना, हाँ नहीं दिख रहा है। अगर बोर्ड मीटिंग है, ठीक है, और इसकी कंडीशन क्या थी पहले तो, इसकी कंडीशन थी one third of total number of directors, या तो उतने प्रेजेंट हो या फिर और टू विच इज हायर. अरे मैं उधर क्यों देख रहा हूँ, बच्चे तो देख नहीं रहे मुझे, ठीक है। One third of total number of directors और टू विच इज हायर. यहाँ पे दस डायरेक्टर्स हैं, ठीक है, इसका वन थर्ड कितना होता है, आइए मैंने किया, और यहाँ पे होता है थ्री पॉइंट थ्री थ्री थ्री। तो यार थ्री मतलब क्या, उसका आधा गला काट के ले जाऊंगा क्या? नहीं नहीं, तीन डायरेक्टर पकड़ता हूँ, ठीक है। चलो थ्री डायरेक्टर्स केम, तीन डायरेक्टर आए अभी, तो सर वन थर्ड होता है थ्री पॉइंट थ्री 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 और तीन आए, तो मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि ये इनवैलिड है? क्योंकि देखो ना यार, मुझे ऐसा लगता है, मैं अपने आप को समझा रहा हूँ क्योंकि आप लोग तो नहीं देख पा रहे हो। Ten into one by three, one third ना थ्री पॉइंट थ्री थ्री होता है। अब ये जो पॉइंट थ्री थ्री है, क्या मैं किसी डायरेक्टर का गला काट के ले जाऊंगा क्या? नहीं नहीं, तू तेरा आधा गला काट और ऐसा मीटिंग में जाके रख दूंगा, है ना। तो थ्री पॉइंट थ्री थ्री नहीं ना, अगर थ्री पॉइंट थ्री थ्री हुआ है तो इसका मतलब ये मैं इसको राउंड ऑफ करूंगा, और राउंड ऑफ इसको सबसे हाईएस्ट पे किया जाता है, यानी कि चार। और दोस्तों चार लोग तो प्रेजेंट होना ही चाहिए, फोर और टू, ये कंडीशन बन जाएगी, फोर और टू विच एवर इज हायर, है ना। बाकी अब जैसे इस मीटिंग में दस डायरेक्टर आए थे जिसमें से तीन ही आए, तो ये जो मीटिंग है ना यार, ये बिल्कुल भी, क्या लिख रहा हूं मैं, ये बिल्कुल भी वैलिड नहीं है, पूरी तरह से ये जो मीटिंग है इनवैलिड है, क्योंकि टेन डायरेक्टर्स का अगर हम इसके कंडीशन लगाए, ten into one third of the directors, दस क्या है दोस्तों, ये डायरेक्टर है, ठीक है, तो दस इंटू वन थर्ड कितना होता है, थ्री पॉइंट थ्री थ्री। अब दोस्तों ये जो पॉइंट थ्री थ्री है, अब ये जो डायरेक्टर है क्या गला काट के ले जाऊंगा क्या मैं उसका? आज तेरे को मीटिंग अटेंड कराता हूँ। हम तीन लोग हो गए थे, अब आधा इंसान चाहिए था, आधा इंसान तो है नहीं ना, डायरेक्टर का गला काट दिया, नहीं ऐसा नहीं चलेगा ना, हमें राउंड ऑफ कराना पड़ेगा, वो भी हाईएस्ट पे, ठीक है। अगर 3.01, 3.10 कुछ भी है ना भाई, आपको सबसे हाईएस्ट लेना है, ठीक है। चलिए यहाँ पे अब हाईएस्ट ले लिया, कितना हो गया भाई, चार, विच एवर इज हायर. समझ में आया? एकदम मजा आया? बताओ एक बार कमेंट सेक्शन में बताना दोस्तों आप सभी को, ठीक है। तो कितना हो जाएगा डायरेक्टर, चार। हमें दोस्तों चार डायरेक्टर चाहिए थे इस बोर्ड मीटिंग को सक्सेसफुल करने की, इस बोर्ड मीटिंग के कोरम को मीट करने की। और सर आपको पता है कोरम मीट हो जाता अगर कोई एक इंसान ना और आ जाता, है ना। अब जैसे दोस्तों यहाँ पे तीन लोग नहीं, आपको पता है इस मीटिंग में कितने लोग आए, पांच डायरेक्टर। तो क्या ये मीटिंग वैलिड होगी कि नहीं? अब इसका आंसर मेरे प्यारे बच्चे देंगे कमेंट सेक्शन में, है ना दोस्तों। और इसी के साथ हम इस लेक्चर को यहाँ पे एंड करते हैं। ये तुम्हारे भाई का Instagram आईडी है, यहाँ पे भी आंसर बताना है, कमेंट सेक्शन में भी आंसर बताना है। इंतजार है तुम्हारे भाई को आप सभी के आंसर्स का, ठीक है। मजा आ रहा है कि नहीं बताइएगा एक बार दोस्तों। इसी के साथ हम कोरम वाले टॉपिक को एंड करते हैं, most important for your entire career in commerce. मजा आया दोस्तों? कमेंट सेक्शन में प्लीज आपका मैं चाहूंगा कमेंट्स रीड करना, मैं चाहूंगा आप मुझे Instagram पे कांटेक्ट करिए, ठीक है। दिल से वेट होता है आप सभी के मैसेजेस का, बहुत अच्छा लगता है जब आप मुझे फॉलो करते हो, लाइक करते हो, है ना। मजा आया यार एकदम, मतलब एक सेलिब्रिटी वाली फीलिंग आती है, और आनी भी चाहिए क्योंकि हम इतने बड़े परिवार का एक हिस्सा है, है ना। आप सभी से, आप सभी की वजह से ये पॉसिबल हुआ है। बस दोस्तों ऐसे ही प्यार करते रहिएगा, हम ऐसे ही हमारे लेक्चर्स को और अपग्रेड करते जाएंगे और बस मजा आएगा, फिर साथ में पढ़ाई करेंगे, साथ में जिंदगी जो है संवारेंगे, है ना। चलो यार दोस्तों अब मिलता हूं आप सभी से, लेक्चर नंबर फोर चल रहा है ना, ये किसमें मिलूंगा मैं, लेक्चर नंबर फाइव में।